व्रीवन विल्काम बैक अगेन बीटा तो आज हम डिसकस करने वाले हैं आपकी वाक्षीट नंबर 35 ग्लासिक्स की ये वीडियो है इसमें हमने पढ़ना है to know our numbers तो सबसे पहले हमने सीखनी addition as you know addition क्या होती है numbers का sum कैसे करते है subtraction क्या होती है multiplication क्या होती है और division क्या होती है तो देखो बेटा first question आपको क्या दिया हुए आपने क्या करना है 4.50 में 120 को प्लस किया 0.0, 5.2.10 और 5.4 प्लस 1.5 ठीक है फिर 8.43 में से इसको minus किया तो 13 इसने इसको बोरो दिया तो 13 में से 8 गया आपके पास बचा 5 यहां पे बचा आपके पास 3 3 में से 2 गया 1 यहां किया बचा आपके पास 7 ठीक है क्योंकि नहीं सोरी यहां पे बचेगा 8 8 में से 6 गया आपका 2 ठीक है next आपका देखो क्या दिया हुए third question आपको इन से क्या करना multiply तो 8 3 गया 24 क्यादी कर गया 2 8 6 गया 48 48 गया 50 क्यादी कर गया 5 then 8 2 गया 16 16 गया 5 21 right then 3 3 गया 9 3 6 गया 18 क्या गया 1 तो यहां से क्या आगया 3 2 गया 6 गया 7 ठीक है तो यह बन गया 4 9 8 गया 1 9 7 गया 2 9 25 नहीं सा 225 यहां से बच्चा 12 उपर से मैंने लिया 5 तो यह आगया 25 6 गया 125 clear अब अगला question देखो इसने बोला राधा मार्केट में गयी राजू मार्केट में गया राधा ने आप टोटल 15 गार्लेंट्स ले जबकि राजू ने ले 22 तो टोटल कितने गार्लेंट्स होंगे प्लस कर दिया प्लस किया दो कितना बन गया 37 clear आगे देखो अगले वर्शन में इसने बोला राजू किसी शोप पे पंकज किसी शोप पे गया उसने कुछ समान खरीदा कितने रुपे में खरीदा 350 रुपीज में और टोटल उसने दुकानदार को कितने रुपे दी 500 रुपीज तो उसके पास कितने रुपे बचे तो मैंने इसको इसमें से क्या कर दिया माइन अचिट मिन्स 150 रुपीज अगले क्वेशन में उसने पूछा कि one bunch of grapes पे कितने grapes है 18 तो 4 पे कितने होंगे बेटा multiply हो जाएगा क्योंकि एक से ज्यादा पे पूछा गया है तो कितना होंगे 72 grapes last question देखो इसने क्या बोला अगर मैं यहां से बात करूँ last question आपका क्या कहता है last question उसने पूछा कि जो total number of plants है वो कितने 42 और एक बैड में हमने कितने flowers लगाने 6 तो हर एक बैड में कितने flowers होंगे क्या करूँगी square से divide देखो total दिया हुआ total में से एक में पूछना है 6 में मेरे पास कितने 42 तो 1 में कितने होंगे देखो कम से ज़्यादा से कम पे आई हो तो कितना करूँगी 42 को 6 से divide तो कितना अगया 7 clear यह थी आपकी worksheet number 35 I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe thank you so much